सूर्य के उदय होने के साथ ही नया दिन आरंभ होता है। हम देखते हैं कि सूर्य नियमित रूप से पूर्व में उदय होता है, पश्चिम में अस्त होता है। इससे हमें अपने जीवन को नियमित बनाने की प्रेरणा मिलती है। जीवन को तभी नियमित बनाया जा सकता है जब हमारा मन और शरीर अच्छा हो। अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमें दिनचर्या निश्चित करना लेना आवश्यक है। प्रातः जल्दी उठना, नहाना, ईश्वर स्मरण करना, खाना, पीना, खेलना, कूदना, पढ़ाई, सोना इत्यादि सब कार्य दिनचर्या के आवश्यक अंग हैं। हम प्रतिदिन देखते हैं कि सवेरे सूरज उगने से पहले पक्षी चहचहाने लगते हैं। हमें भी सूर्योदय से पूर्व ही जागने का अभ्यास करना चाहिए। उस समय शुद्ध वायु मिलती है। जो जीवन को स्फूर्ति एवं ताजगी प्रदान करती है। कुछ लोग प्रातः काल टहलने जाते हैं। वे इससे दो लाभ प्राप्त करते हैं। एक तो टहलने से व्यायाम होता है, दूसरे शुद्ध वायु के सेवन से मन शांत एवं प्रसन्न होता है। प्रतिदिन प्रातः काल जल्दी उठने के लिए हमें दृढ़ निश्चय करना होगा। विद्यार्थी जीवन में भी सवेरे जल्दी उठने का संकल्प करके हम जीवन में सफलता पा सकते हैं। जागने के तुरंत पश्चात बिस्तर पर बैठे बैठे ही प्रातः स्मरण का श्लोक पाठ करना परम मंगलकारी होता है। अच्छे बालक ईश्वर एवं देश को प्रणाम करते हैं। स्वस्थ रहने के लिए हम प्रतिदिन भोजन करते हैं।
भोजन का जो भाग बिना पचा हुआ होता है, वह शरीर में मल के रूप में इकट्ठा हो जाता है। हमें प्रतिदिन उसे शरीर से दूर करने के लिए शौच जाना चाहिए। मल मूत्र के वेग को कभी कभी रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि उससे कई तरह के शारीरिक रोग उत्पन्न हो जाते हैं। अतः बिस्तर छोड़ने के बाद कुल्ले कर ठंडा जल पीना चाहिए। तब शौच आदि से निवृत्त होना चाहिए। प्रातःकाल दांतों एवं मुँह की सफाई भली प्रकार करनी चाहिए। इसके लिए ब्रुश, दंतमंजन या नीम की दतौन का उपयोग लाभदायक होता है। छोटे बच्चों को ब्रुश या प्रयोग नहीं करना चाहिए। उंगली से किया जाने वाला मंजन खुरदरा नहीं होना चाहिए। उंगलियां डालकर कुल्ले करने से मुख की शुद्धि होती है। इससे गले व जीभ का जमा हुआ कफ आदि साफ हो जाता है। स्वच्छ नेत्रों एवं अच्छी दृष्टि के लिए ठंडे एवं स्वच्छ ताजे पानी से मुख धोएं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग प्रातःकाल टहलने जाते हैं। वे जानते हैं कि सवेरे घूमने से शुद्ध वायु शरीर को बल प्रदान करती है और मन को निर्मल बनाती है। प्रतिदिन स्नान करने से पूर्व सरसों के तेल की मालिश करना अच्छा रहता है। प्रतिदिन व्यायाम करना स्वास्थ्यवर्धक होता है। इसके लिए प्रातःकाल सूर्य नमस्कार की संपूर्ण विधियाँ कर लेना पर्याप्त है। सूर्य नमस्कार से शरीर के प्रत्येक अंग का संचालन होता है।